Dear students, Assalamu alaikum. Hope you all will be fine in your homes. Now today our topic is a shelter so high from 5th class EVS. तो बच्चों, हमने कल इसका पहला पार्ट पढ़ा है, तो वहीं से आगे इसको हम कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आगे इसकी जो कहानी है वो इस तरह से है। कोल्ड डेजर्ट यानी ठंडा रेगिस्तान। At last Loner and I reached Leh. For the first time I saw such an area high, dry and flat called a cold desert. तो ये कहता है कि जब मैं और मेरा जो मोटरसाइकिल था जिसका नाम क्या था, लोनर, तो कहाँ पे पहुँचे, लेह में। तो for the first time I saw such an area high, dry and flat called cold desert. तो मैंने पहली बार ऐसा एरिया देखा जहाँ इतना ऊंचाई, खुश्क और यानी बिल्कुल फ्लैट और कोल्ड डेजर्ट। क्या था वो, ठंडा रेगिस्तान। Ladakh gets very little rainfall. Ladakh में क्या होता है, बहुत कम बारिश होती है। Here there are high snow capped mountains and a cold flat ground. तो कहता है यहाँ पे क्या, हाई स्नो कैपेड माउंटेन्स, ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ जो बर्फ़ से ढकी होती हैं, एंड कोल्ड फ्लैट ग्राउंड, और क्या है नीचे जो ग्राउंड जो पे क्या है, ये ठंड है बहुत ज़्यादा। In Leh I found myself in a quiet street with beautiful white houses. तो कहता है लेह में मैंने ऐसा पाया अपने आप को कि एक बिल्कुल खामोश स्ट्रीट और वहाँ पे बहुत खूबसूरत हाउस, वाइट हाउस थे खूबसूरत। As I rode slowly I found that I was being followed by a group of children. कहता है जब मैं आहिस्ता आहिस्ता चढ़ता गया तो आगे मैंने देखा कि I was being followed by group of children, के मेरे पीछे बहुत सारे क्या आ रहे हैं, बच्चे आ रहे हैं, एक ग्रुप बच्चों का आ रहा आ रहा है। They called out Julie Julie meaning welcome welcome. तो वो क्या का, वो कह रहे थे कि जूली जूली यानी welcome welcome. They were all amazing to see my Loner. वो तमाम जो थे वो हैरान हो गए थे जब उन्होंने मेरा मोटरसाइकिल देखा। Everyone wanted me to come to their home. हर कोई चाहता था कि मैं उसके घर जाऊं।
At home with Tashi. तो मैं किसके घर गया? ताशी के। Tashi dragged me to his home. Tashi मुझे ले गया अपने घर में। It was a building with two floors. ये एक बिल्डिंग थी जिसकी क्या थी? दो स्टोरीज थी। The house was made of stones which were kept one over the other. जो वो मकान जो था वो पत्थरों से बना हुआ था, एक के ऊपर एक पत्थर रख के वो बनाया गया था। The walls were coated with a thick layer of mud and lime. तो उसकी जो दीवारें जो थी, वॉल्स, उसको क्या किया था, एक मोटी वो मिट्टी की लेयर से और उसमें चूना मिला के उससे वो उसको ऊपर से वो क्या किया गया था, उसको उसकी वो लपाई की हुई थी ऊपर से उन्होंने उसको। The house looked like a shed from inside with a lot of hay. कहता है कि जो घर जो था वो शेड की तरह दिखता था और inside with a lot of hay store there. तो अंदर क्या था, बहुत सारा घास जो था वो स्टोर करके रखा हुआ था। We took the wooden steps and reached the first floor. तो हम वहाँ पे क्या थी, लकड़ी की सीढ़ियाँ थी, स्टेप्स थे, उनसे चढ़ के तो पहली फ्लोर में हम पहुँचे। This is where we stay. ये वो जगह थी यहाँ पे हम बैठे। Explained Tashi. The ground floor is for our animals and for storing necessary things. तो अब ताशी जो था वो मुझे बताने लगा कि जो हमारी ये ग्राउंड फ्लोर जो है तो उसमें क्या रखते हैं हम, जानवरों को रखते हैं और जो चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ती हैं वो इसमें हम स्टोर करके रखते हैं। Sometimes when it gets too cold we also move downstairs. तो कुछ टाइम के बाद जहाँ वहाँ पे जब ज़्यादा सर्दी होगी तो हम नीचे की तरफ उतरे। I noticed that the ground floor had no windows. तो मैंने देखा जो ग्राउंड फ्लोर जो थी उसमें कोई खिड़की वगैरह न थी। Thick tree trunks were used to make the roof strong. तो क्या किया था उन्होंने, थिक ट्री ट्रंक्स यानी वो दरख्तों का मोटा जो तना था वो बड़ा वाला, वही उन्होंने उसको क्या किया था, उसकी ऊपर छत लगाई थी जिसने उसको मजबूत बना के रखा था।
Tashi then took me to the roof of his house. तो ताशी फिर मुझे ऊपर अपने मकान की छत पे ले गया। What a view, क्या ही व्यू था वहाँ। I could see the same flat roofs all around. तो मैंने देखा हर तरफ क्या थी, फ्लैट रूफ्स थी, बिल्कुल फ्लैट उनकी छतें थी। On some red chillies were, तो मुझे क्या नज़र आई वहाँ पे, red chillies laid out to dry and on some there were orange pumpkins and golden yellow corn. तो देखा मैंने वहाँ पे क्या क्या चीज़ें थी, रेड चिल्ली वो सुखाने के लिए उन्होंने रखी थी और वहाँ पे थे क्या थे, पम्पकिन्स थे और गोल्डन येलो कॉर्न और वो छलियाँ थी मक्की की। Some had stacks of paddy and on some cow dungs cakes were laid out to dry. तो बच्चों ये कहता है तो किसी जगह पे मैंने देखा कि वो शाली एक जगह पे बांध के रखी हुई थी, उसकी गड्डियाँ बांध के, और किसी जगह पे जो ये गाय का गोबर उन्होंने उसके केक बना के उसको सूखने के लिए, खुश्क करने के लिए वहाँ पे डाले थे। This is the most important part of our house said Tashi. तो कहता है कि ये मैं हमारा सबसे अहम ज़रूरी हिस्सा है हमारे मकान का, said Tashi. During summer season we dry many fruits and vegetable. छत का बोलने लगा कि ये सबसे इम्पॉर्टेंट हिस्सा है हमारे मकान का, ऊपर जो स्लैब है वो फ्लैट टाइप की जो रूफ है। तो कहता है ड्यूरिंग समर, जब समर में हम क्या करते हैं, summer season we dry many fruits and vegetable, तो हम बहुत सारी सब्जियां और फ्रूट जो फल्स होते हैं इनको क्या करते हैं, सुखाते हैं यहाँ पे। We store them for winter when we do not get fresh fruits and vegetable. तो ये स्टोर करके, जमा करके हम विंटर के लिए यानी सरमा के लिए रखते हैं जब हमें ताज़ा फल और सब्जियां नहीं मिलते। As I stood there with Tashi, I could see how every part of the house was built specially to suit the needs of his people. कहता है कि मैं ताशी के साथ वहाँ पे खड़ा देख रहा था कि how every part of the house, कि कैसे हर मकान का हिस्सा जो था वो स्पेशली तौर पे बनाया गया था लोगों की ज़रूरत के मुताबिक। I could understand how the thick walls, a wooden floor and a wooden ceiling protect them from the cold. तो ये मैं ये अंदाज़ा लगा रहा था, ये सोच रहा था कि ये मोटी दीवारें और ये वुडन का जो फ्लोर वहाँ पे फर्श लगा हुआ है वो उसका ट्रीज़ के ट्रंक का और वुडन सीलिंग तो protect them from the cold, इनको सर्दी से यही चीज़ें बचाती होंगी। तो उसने देखा कि पहला जो ग्राउंड फ्लोर था वो इस तरह से बना हुआ था जहाँ पे वो मवेशियों को रखते थे, और ऊपर वाला फ्लोर जो था वो अपने लिए, और जो छत ऐसी बनाई गई थी जहाँ पे वो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स सुखा के सरमा के लिए रखते थे, रखते हैं वहाँ पे लेके लोग। तो आगे people living on top of the world, तो लोग कहाँ पे यहाँ पे रहते हैं? टॉप ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया की बहुत ऊंची जगह पे। Now was the time to climb higher, अब वक्त आ गया और ऊपर चढ़ रहे थे हम। Loner had a tough time zigzagging along narrow rocky mountains roads. तो यहाँ पे क्या थी? जिग जैग यानी ऊपर नीचे और बिल्कुल तंग रास्ता था वहाँ पे, और पहाड़ी, पहाड़ियों पे ये सड़कें थी। At many places there were no roads at all. तो कुछ तो ऐसी जगह, जगह थी बच्चों जहाँ पे बिल्कुल रोड्स थे ही नहीं। I was moving towards the rocky plains of Changthang. तो मैं चल, मैं चल रहा था उन पहाड़ी जो, अ, प्लेन्स आगे जगह थी, मगर बिल्कुल पहाड़ियाँ ही पहाड़ियाँ थी। कहाँ पे ये? चेंगथांग में। This place, place is at a height of almost 5000 metres. ये वहाँ लेह से तकरीबन 5000 मीटर ऊंचाई पे ये जगह है। It is so high that it is difficult to breathe normally. ये इतनी ऊंची है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुश्किल से इंसान सांस ले सकता है। I had a headache and felt weak. तो मुझे वहाँ पे क्या हुआ, सर में दर्द हो रहा था और मैं कमज़ोर महसूस कर रहा था। Then I slowly got used to breathing in such air. जब मैंने आहिस्ता से got used to breathing in such air, ऐसी हवा में मुश्किल से मैंने जब सांस ले ली। For many days we kept wandering in this area with not a single human being in sight. तो कुछ दिनों के लिए मैं वहाँ मैं ऐसे जगह पे घूम रहा था जहाँ पे कोई भी आदमी नज़र ना आता हो। No petrol pumps, no mechanics, only clear blue sky and many beautiful lakes around. जहाँ पे ना कोई पेट्रोल पंप था और ना ही कोई मैकेनिक्स वहाँ पे था, और सिर्फ क्या नज़र आ रहा था बच्चों, वहाँ पे सिर्फ क्लियर ब्लू स्काई, बिल्कुल नीला आसमान और बहुत सारी खूबसूरत झीलें इर्द गिर्द नज़र आ रही थी।
Many days and nights passed Loner and I kept moving ahead. बहुत सारे दिन और रातें वहाँ पे गुजरी तो उसके बाद लोनर और मैंने वहाँ से आगे की तरफ चलना शुरू किया। Suddenly one morning I saw before me flat grassy land. तो अचानक एक सुबह हम ऐसी जगह पे पहुँचे जहाँ पे एक बिल्कुल फ्लैट और घास वाली ज़मीन थी। Many sheep and goats were grazing there. बहुत सारी भेड़ बकरियाँ वहाँ पे क्या कर रही थी? घास चर रही थी। Far in the distance I saw some tents. तो कुछ दूर पे मैंने देखा कि वहाँ क्या थे? टेंट्स थे। I wondered who lived there and what they were doing in this far out place. तो मैंने ये सोचा ये कौन यहाँ पे रहता होगा और यहाँ पे क्या करते होंगे इतनी दूर जगह पे। तो आगे द चेंगपा, ये और जगह है। There I met Namgyal and came to know about the Changpa, a tribe living on the mountains. तो चेंगपा में मुझे एक आदमी मिला जिसका नाम था Namgyal and came to know about the Changpa. तो उसने मैंने इस ट्राइब्स के बारे में पूछा, ये चेंगपा जो ट्राइब्स है एक वहाँ पे, a tribe living on the mountains. तो ये क्या है? ये एक ट्राइब है जो कहाँ पे रहते हैं? माउंटेन्स में। The Changpa tribe has only about five thousand people. तो ये चेंगपा ट्राइब्स जो है, कबीला जो है इनका, ये पाँच हज़ार आदमियों पे मुश्तमिल है। The Changpa are always on the move with their goats and sheeps. तो ये लोग क्या करते हैं? ये एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं अपनी भेड़ बकरियों को लेकर, ये चेंगपा ट्राइब्स जो है। तो यहीं पे हम क्लोज़ करते हैं। ओके चिल्ड्रन, अल्लाह हाफिज़।